नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। बात करेंगे viji finance limited. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस शेयर को लेकर अब हमें क्या करना चाहिए, फ्रेश एंट्री लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, यदि हमारे पास स्टॉक है ऑलरेडी प्रॉफिट में है, लॉस में है, तो हमें क्या करना चाहिए। तो ये सारी अपडेट यहाँ पे हम जानेंगे। उससे पहले आपको बता दूँ, यदि आप शेयर मार्केट के टर्म्स और यहाँ पे long term penny stock search कर रहे हैं 40 रुपये 50 रुपये की कीमत के, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, आप चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों अब बात करें viji finance की, तो इस शेयर को हम कंटिन्यूस यहाँ पे फॉलो कर रहे हैं, इसके भी आपको वीडियो मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, आप चेक कर सकते हैं। तो जो सबसे इंपॉर्टेंट बात लगभग मैंने हर वीडियो में बोली है कि ऐसे स्टॉक जिनमें आपको प्राय अपर सर्किट और लोअर सर्किट यहाँ पे देखने को मिलता है, उनमें आपको कभी फंसना नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे अपर सर्किट आपको कंटिन्यू एक लॉन्ग टाइम के लिए लगना शुरू होता है, उस टाइम पे आपको थोड़ा बहुत अपना जो प्रॉफिट बुकिंग है वो करते रहना। अब इस शेयर को लेकर जो लेटेस्ट अपडेट है वो आएगी 9 तारीख को। 9 तारीख को यहाँ पे कंपनी की जो Q3 की अर्निंग है दोस्तों, वो यहाँ पे रिलीज होने वाली है। तो Q3 की अर्निंग काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि कंपनी के रिजल्ट्स अच्छे आते हैं और उसके बाद आने वाले टाइम में यदि कंपनी की बैलेंस शीट सुधरती है, रिजर्व यहाँ पे बढ़ता है, डेप्ट कम होता है, तो इस शेयर के बारे में आप फॉर लॉन्ग टर्म सोचे। उसी टाइम उसी चीज़ के ऊपर आप उसी बेसिस पे अगर अच्छा रिजर्व है, अच्छा प्रॉफिट है, लॉन्ग टाइम के लिए आप सोचें। उसके बाद अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म के लिए, तो शॉर्ट टर्म के लिए यदि आप प्रॉफिट में हैं तो आपको टाइम टू टाइम यहाँ पे प्रॉफिट ज़रूर बुक करना है। ये सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि आपने जो अपने रुपए लगा रखे हैं, जो अपना कैपिटल है, उसको सबसे पहले सेव करने की सोचना है। और जब तक यहाँ पे शेयर में लोअर सर्किट और अपर सर्किट यहाँ पे चलता रहता है, तब तक आप फ्रेश एंट्री करने की बिल्कुल ना सोचें। और अगर यदि आपको एंटर होना ही है तो बिल्कुल बहुत ही कम अमाउंट के साथ यहाँ पे आप इंटर हो, यहाँ पे ज़्यादा अमाउंट आप न लगाएं, क्योंकि कल को अगर स्टॉक गिरता है तो उस टाइम पे आप अपना थोड़ा बहुत अमाउंट है उसको बहुत ही आसानी से एवरेज कर सकते हो। एवरेज करने में, थोड़े अमाउंट को एवरेज करने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। तो ये सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे रहता है। तो दोस्तों एक बार फिर लास्ट यही कहना चाहूँगा कि फ्रेश एंट्री लेना अवॉइड करें। टाइम टू टाइम यहाँ पे इसी स्टॉक में, चाहे इसी स्टॉक की हम बात नहीं कर रहा हूँ, या चाहे मिष्टान फूड्स हो, सारिका एंटरप्राइजेज हो, TTML हो, जिन पे हम कंटिन्यू वीडियो बनाते हैं, या अनुपम फिनसर्व हो, ऐसे स्टॉक जितने भी सस्ते स्टॉक हैं इनमें आप यहाँ पे एंट्री लेना अवॉइड करें जब तक अपर सर्किट लोअर सर्किट का गेम चलता है। और टाइम टू टाइम यहाँ पे अपना जो प्रॉफिट है वो बुक करने की सोचे, अपना जो कैपिटल है वो आप सेव करने की सोचे। और इसी स्टॉक को लेकर यही कहूँगा कि कम से कम Q3 का आप वेट करें। और यदि आपको लॉन्ग टर्म के लिए जाना है तो आप कंटिन्यू इस कंपनी की बैलेंस शीट चेक करते रहिए, क्वार्टर रिजल्ट चेक करते रहिए और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ज़रूर लें। Thank you, keep supporting.